तो हलो नमस्कार दोस्तों क्या हाल चाल उमीद करता हूँ हाल चाल बढ़िया होंगे ना आज हम क्या पढ़ेंगे जो भारत का मेप है उसमें जो राज्ये किस प्रकार दर्शाए जाते हैं किस प्रकार याद करवाए जाते हैं और ट्रिक्स ही याद करवाओंगा यान कि कौन सिस्थान पर कौन सा राज्य आएगा क्योंकि याद करवाने की गारंदी तो हम लेते ही है क्योंकि हम क्या है हम जिद्धी है ना जिद्धी होता वो याद करवा देता है ठीक है अब हम पढ़ेंगे कि कौन सा राज्य आएगा उसके नीचे कौन सा राज्य आएगा इस प्रका नंबर वन पर क्या आएगा नंबर वन पर तो याद कर लो वेसे तो दो इससे हो गए इसके है न जम्मू कस्मीर अलग हो गया और लदाख अलग हो गया ठीक है तो आप तो याद करो जम्मू कस्मीर ठीक है ये वाला इससा जम्मू कस्मीर है और उपर वाला लदाख हो गया ठीक है अब जम्मू कस्मीर है जम्मू कस्मीर के नीचे क्या आएगा यहाँ पर यहाँ पर आएगा हिमाचल परदेश क्या आएगा हिमाचल परदेश जम्मू हिल गया तो हिल गया तो हिमाचल परदेश एक बार लिखे लो, फिर ट्रिक्षे याद करूँगा, कैसे याद किया जाता है ना, तो जम्मू कस्मीर के नीचे आएगा हिमाचल परदेश, हिमाचल परदेश के बगल में आएगा पंजाब, पंजाब के नीचे यहाँ पर क्या आएगा, हरियाना, क्या आएगा, हरियाना, किसी याद करोगे जम्मू हिल गया तो जाब किया ठीक है जाब किसका किया हरी का जाब किया हरी का मतलब हरी किसी कहते हैं कर्शन जी को कहते है तो जाब किसका करोगे हरी का जाब करोगे अब हरी तो क्या कर रहा है राज कर रहा है हरी तो क्या कर रहा है, राज कर रहा है, तो राज राजस्तान, ठीक है, हरी राज कर रहा है, तो राज करते करते क्या हो गया, गुजर गया, गुजरात, क्या हो गया, गुजर गया तो गुजरात, अब जो वेक्ति गुजर जाता है, वो क्या होता है, वो अपने आपको महान क आता है तो महान से महाराष्टर ठीक है गुजर गया महान हो गया तो महाराष्टर अब महान हो गया तो वो क्या करता है अब नातक करने लग गया ठीक है अब नाटक कर रहा है तो इसको अपने क्या खिला दिये क्रेले खिला दिये क्या खिला दिये क्रेले खिला दिये तो केरल ठीक है एक बार वापत देखो जम्मु कस्मीर हिल गया तो हिमाचल परदेश जम्मु कस्मीर हिल गया तो पंजाब यानि कि जाब किया किसका जाब हरी तो राज करता है राज करते करते गुजर गया गुजरने के बाद वेक्ति क्या हो जाता है महान हो जाता है और महान होने के बाद क्या करता है वेक्ति नाटक करता है और नाटक किया तो उसको क्या खिला दिये करेले खिला दिये हरी को ठीक है अब करेले खिला दिये तो उसको गुस्सा आ गया और तो क्या बोल रहा है कि तू मिल तेरों को तो मैं बता ही दूँगा ना क्या बताएगा कि तू मिल तो तू मिलेगा तो तमिल नाडू क्या एगा तमिल नाडू कर वह तू मिल तेरों को मैं बताओंगा अब ये मिन चला गया ठीक है तो मिला तो क्या हो गया उसकी आग फोर्दी और वो क्या हो गया अंदा हो गया क्या हो गया अंदा तो अंदा से आंदर परदेश क्या हाद करोगी आंदर परदेश तुम मिले वो मिला तो क्या हो गया उसकी आग फोर्दी उसको अंदा कर दिया तो आंदर प तेलंग गाना एक तो आँख फोर दी उपर से गाना गा रहा है तो तेलंग गाना ठीक है अब मानलो जैसे उसने तेलंग गाना यानि कि जैसे आँख फोरी गाना गाने लग गया तो उसको गुसा आ गया बोला कि एक तो आँख फोर दी उपर से गाना गा रहा है तो दोनों मे क्या हो गया 36 का आकड़ा हो गया 36 का आकड़ा हो गया 36 गड़ ठीक है वापस देखो जम्मू जम्मू हिल गया तो जाप किया हरी का हरी राज करता है तो राज करते करते गुजर गया अब गुजरने के बाद वेक्ति महान हो जाता है महान होने के बाद वो नाटक करता है तो उ सी मिला पोडी यांके ऑख फोड़ी फिर क्या किया गाना गाने लग गया तो बला गे एक तो आंक फोड़ दि ऊपर से गाना अगा रहा सबसे बता कोई दिकत मद्दे में, मद्दे मतलब सबसे बीच में, तो मद्दे में तो क्या आएगा, मद्दे पर्देश, क्या आया, मद्दे पर्देश, ठीक है, अब आजाओ इदर, हिमाचल पर्देश, हिमाले, मतलब पर्वत, पर्वत से नीचे उतरोगे, उतरोगे तो मतलब उतरा खंडे, ठ और थोड़ा उतर होगे, तो उत्तर पर्देश ठीक है, उत्तर पर्देश की यहीं बगल में आता है आपके बिहार, क्या आएगा, बिहार, क्या आएगा, बिहार, बिहार से क्या हो गया, मतलब बिहार से अलग हुआ, तो अलग बोलते खंड है, क्या बोलते खंड है, तो बिह भारखंड के नीचे क्या बचा आपके पस्चिम बंगाल क्या बचा पस्चिम बंगाल ठीक है जब भारत का मेप छोटा है थोड़ा सा तो अब मेप टिक याद कर ले ना वाकी घर में जो मेप आता है उसमें बनने की प्रेक्टिस करना ठीक है अब आजाओ इधर जो भारत के जो साथ राज्ये जिनको साथ बहनों के नाम से जाना जाता है उनको कैसे याद करोगे सबसे बीचो बीच में कौन बेटा है आसाराम बापू बेटे कहां पर बेटे हैं सबसे बीचो बीच में कौन बेटा है आसाराम बापू बेटे यानि असम ठीक है आसाराम के बापू क के उपर कोन बेटा है अरुन अरुनांचल कोन बेटा है अरुन बेटा तो अरुनांचल परदेश क्याएगा अरुनांचल परदेश आसाराम भापु ने अरुन से क्या कहा कि अरुन चले कहा चले नाग देखने तो नागा लेंड कहा चले नाग देखने तो नागा लेंड ठी क्या है नाग के पास मनी है तो मनी पूट ठीक अब आजाओ मनी है अब मनी देखने गए तो रस्ते में क्या आ गया मी आ गया मी मतलब बरसाथ जो मारवाड़ी बासा में क्या बोलते है इसको बरसाथ को मी आ गया मी आ गया जोड़दार वापत दगो देख रहे थे तो क्या गया मी आ गया जोड़दार ठीक है तो मी आ गया तो मी जोड़दार ठीक है अब मी कौन लाएगा त्री नेतर वाला मी जोड़दार आ गया क्यों आया क्योंकि जो जी उसने तीसरी आंग खोल दी इसलिए क्या गया मी आ गया जोड़दार तो तिरी नेतर वाले ने क्या आगया, तिरी नेतर की वाले के वज़े से क्या आगया है, बरसात आगया, मी आगया है, तो तिरी से तिरी पुरा ठीक है, तीसरी आँखोली तो मी आगया, तो मी आएगा, तो क्यों मेग तो आएंगे ना, मेग का मतलब बादल ठीक है, तो यहा याद गरोगे सिक्किम सिक्के से सिक्किम इधर छोटा सा बचा है उसको याद कर लेना आप है गोवा तो बताओ क्या सी रही ट्रिक देखो एक बार वापस यह कर लेना लदाग जमू कस्मीर ठीक है जमू कस्मीर हिल गया तो हिमाचल परदेश हिल गया हिमाचल परदेश ठीक है हिला तो क्या किया जाब किया जाब से पंजाब किसका जाब किया हरी का जाब किया हरी का तो हरियाना हरी क्या करता है राज करता है तो राजिस्तान राज करते क्या हो गया गुजर गया ठीक है तो गुजरात गुजनने के बाद वेक्ति महान हो जाता है तो महाराष्टर महान होने के बाद क्या कर रहा है नाटक कर रहा है तो करनाटक जैसे उसने नाटक किये तो क्या खिला दिये करेले खिला दिये करेले खिला दिये तो गुस्सा आ गया अंदा हो गया तो आंदर परदेश अब एक्ति को आंदा किया तो क्या हो गया अब क्या कर रहा है वो गाने गा रहा है अब उसको गुसा गया जिसकी आंख फोरी थी कि अब एक तो आंख फोरी उपर से गाने गा रहा है तो दोनों में क्या हो गया 36 कहां कड़ा हो गया तो 36 गड़ हो गया और दोनु क्या हो गया दूर दूर हो गया उड़ गया एक इदर उड़ गया एक इदर उड़ गया उड़ गया ठीक हमाले से उतरो गया थोड़ा उतरो गया तो उतरा खंड और थोड़ा उतरो गया तो उत्तर परदेश उत्तर परदे अरुन से क्या कहा कि अरुन चले कहा चले नाग देखने क्यों चले क्योंकि नाग के पास मनी है ठीक है मनी देख रहे थे तो मी आ गया जोरदार मी जोरम क्यों आ गया क्योंकि तीरी नेतर वाले ने क्या खोल दी तीश्री आँख खोल दी तो तीरी नेतर से तीरी पुरा ठीक तिक से मैंने याद करवा दिया बताओ कोई दिक्कत है क्या छोटी सी किल्यास थी भारत के राजे मैंने आपको बिल्कुल बिल्कुल अच्छे से याद करवाने की पूरी पूरी कोशीश किये तो एक बार गर पे ओर ट्राइ करना ओर next क्लास में और महतपुन टोपिक लेकर आता रहूँगा तो तब तक के लिए धन्यवाद और पढ़ते रहे पढ़ाते रहे, खेलते रहे खिलाते रहे, तो आज के लिए इतना ही next class में और बात करेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, सुक्रिया, आदाव सस्त्रिया का